अखिलेश जी आपका भी अभिनंदन है।
शहीद आज़म भगत सिंह को एक मिनट एक बात कह दूँ।
जोरदार तालियों से अभिनंदन करिए Akhilesh Pratap Singh का। Congress पार्टी के वरिष्ठ नेता, राष्ट्रीय प्रवक्ता, स्वागत है आपका। और इंटरेस्टिंग बात है कि जो तीनों पैनल पर हैं, ये तीनों उत्तर प्रदेश से संबंध रखते हैं। तो इसलिए ये जो तिकड़ी है हमारे साथ वरिष्ठ नेताओं की, ये भी इसमें एक कॉमन चीज है कि तीनों उत्तर प्रदेश से संबंध रखते हैं, सुधांशु जी भी, संजय जी भी और अखिलेश जी भी। ओके सुधांशु, तीस सेकंड में कंप्लीट करिए, फिर अखिलेश जी से पहला सवाल।
हाँ मैं ये कह रहा था अभी आपके मुँह से एक बड़ी अच्छी बात निकल गई। इन्होंने शहीद आज़म भगत सिंह का ज़िक्र किया। शहीद आज़म भगत सिंह को जिन्होंने अपनी किताब में टेररिस्ट लिखा, उन वामपंथियों के आजकल के आधुनिक प्रतीक तैंतीस वर्षीय छात्र नेता का इन्होंने प्रोसिक्यूशन की परमिशन नहीं दी। क्यों खड़े हो गए भाई उनके साथ जाके?
इस इस पे जवाब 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 ले लेते हैं। देखिए संजय जी, तीस सेकंड में जवाब, फिर अखिलेश जी।
देखिए पहले पहली बात तो ये, इनसे पूछिए, किसी के खिलाफ कोई चार्जशीट तीन महीने में दाखिल होती है ना, नब्बे दिन की उसकी सीमा है। तीन साल में आपकी पुलिस चार्जशीट दाखिल कर रही है और आप चाहते हैं कि हम तीन दिन में उसका अध्ययन करके और सब कुछ कर दें। आपने तीन साल लिया, आप तीन साल का समय लगाते हैं अपनी राजनीति के चक्कर में कन्हैया कुमार पे चार्जशीट दाखिल करने में।
तो आप कह रहे हैं आप भी तीन साल लेंगे,
आपकी पुलिस नहीं, हमको कुछ तो समय दीजिए, हम अगर देखना चाहते हैं तो मतलब ये तीन साल देखें, ये बुरे नहीं है, ये बिल्कुल पाक पवित्र हैं, राष्ट्रवादी हैं।
कितना समय, कित, कितना समय?
और अगर हम कुछ महीने अगर उस पर बैठ जा रहे हैं तो हम राष्ट्रद्रोही हैं। ये कौन सा फॉर्मूला है?
जी जी
आप
चलिए एक
देखिए, अब देखिए,
अपनी
एक वाक्य, एक तो
ये,
राजनीति के लिए आप
देखिए मैं इनकी बात का
ये Congress को आप
व्याख्यान करेंगे।
बिल्कुल सही जवाब दे रहा हूँ।
अफजल गुरु पे नहीं बोला इन्होंने,
इनकी बात का एकदम
तो ऐसा तो नहीं है
अफजल गुरु वालों के साथ सरकार क्यों बनाई इन्होंने?
नहीं नहीं
तीन साल उन्होंने राजनीति करी, दो साल आप राजनीति करेंगे तो पांच साल कंप्लीट हो जाएँगे, इनका क्या होगा?
विचारधारा की बात, विचारधारा विचारधारा की बात, विचारधारा
जी जी अखिल अखिलेश
नहीं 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 एक एक
की बात नहीं नहीं
जी, अखिलेश जी,
बात एक बात मैं
विचारधारा की बात
नहीं तीन साल उन्होंने
बोल दूँ।
इन्होंने की थी।
राजनीति करी, दो साल आप कर लीजिए, इनका क्या होगा?
इन्होंने अफजल गुरु पे अपनी विचारधारा से
अब जी जी
एक
समझौता क्यों किया?
जी जी
आप इनसे पूछिए।
एक मिनट, एक व्यवहारिक बात बोल दूँ, एक व्यवहारिक।
अखिलेश जी के पास जाना पड़ेगा। सुधांशु भाई, सुधांशु जी प्लीज, अखिलेश जी, अखिलेश जी, क्योंकि पहला पहला सवाल काफी देर से चल रहा था, तो मैंने सुधांशु जी से सवाल पूछा कि आप रस्मअदायगी के लिए चुनाव लड़ रहे हैं, आपसे सवाल पूछ रहा हूं कि आप चुनाव लड़ना चाह रहे हैं क्या दिल्ली के अंदर?
जी मैंने सुना। जी। नहीं, पहले जो आप सवाल मुझसे करना चाह रहे थे, जो प्रश्न किया था, ये दोनों बड़े भाई छोटे भाई हैं, BJP और आम आदमी पार्टी, एक ही सिक्के के दो पहलू हैं।
जी जी जी। जी अच्छा। जी।
जब ये संघर्ष कर रहे थे ये लोग, रामलीला मैदान कहाँ कहाँ, तब बोलते थे राजनीति में कभी यदि मैं आया तो मेरे जीवन का अंतिम काल होगा, अंतिम समय होगा।
लेकिन पहली सरकार आपने बनवाई थी इनकी।
नहीं, सुन लीजिए, सुन लीजिए जनाब, ये वही लोग हैं जो कस्में वादे खाते थे कि हम व्यवस्था ठीक करने आए हैं, राजनीति से मेरा कोई लेना देना नहीं है, और मोदी जी के ही छोटे भाई के रूप में हैं।
जी।
दूसरी बात के मैं जवाब देना चाहता हूं कि जब BJP के लोग राष्ट्रीयता की बात करते हैं या जंग आज़ादी के लोगों से जिक्र करते हैं तो बड़ा अजीब सा लगता है। पूरा देश लड़ा था जंग आज़ादी की लड़ाई, सिर्फ एक व्यक्ति नहीं लड़ा था, वो था आरएसएस। वो गोरों के साथ उनके छोरे बन के खड़े थे।
और वो जब आज बताते हैं कि ये ऐसे हैं वो ऐसे हैं, कम से कम माफ़ी मांग लो पहले कि हम नहीं लड़े थे, हमने देश के साथ गद्दारियां की थी, हमने देश के खिलाफ गवाहियां दी थी, हमने फला फला किया था, हमें माफ़ करो, फिर ये बात शुरू करो तो किसी को हजम भी होगी। लेकिन बड़े गर्व के साथ बताते हैं कि पटेल के साथ क्या हुआ, किसके साथ क्या हुआ।
ठीक अखिलेश जी, मैं अखिलेश जी, ये सरकार, ये इन, इनकी पहली सरकार तो आप ही ने
जी अब आपका, अब आपका, अब आपके आपका जवाब दे दूं।
नहीं नहीं, मैं इनकी बात का जवाब दे दूं,
बनवाई थी। जी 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 बिल्कुल, आप आप दीजिएगा।
देखिए देखिए देखिए, सुनिए,
एक एक जवाब दे दूं।
एक सवाल, और Delhi में आप लोग चुनाव लड़ रहे हैं,
तो जवाब पे जवाब ही चलता रहेगा, जवाब तो फिर मैं भी जवाब दूंगा।
नहीं नहीं, आपने बड़ी गंभीर बात कही, उस पर मैं एक तथ्य सामने रखना चाहता हूं।
अरे भाई, अब आप, मैंने वही कहा ना कि कोई एक व्यक्ति बता दे कि संघ के लोग भी, संघ के लोग भी जंग आजादी में थे।
हाँ चलिए, उसी का मैं जवाब दे रहा हूं, मैं उसी का जवाब दे रहा हूं, एकदम फैक्ट रख।
मैं कहा दस नाम गिनाओ जो
अरे नहीं नहीं,
हम Delhi के
गवाहियां दिए थे।
अभी अभी, अरे एकदम एक
अरे छोड़िए,
अधिवेशन से संघ की आजादी आजादी उन्नीस में
मिनट फैक्ट सुनिए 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 भाई,
अरे सबको पता है, बताने
पहुंच गए हैं।
सुनिए,
जी
बताने या समझाने की आवश्यकता सबको
Delhi के काम पे भी कुछ चर्चा करा
अरे एक मिनट,
पता है।
जी,
दीजिए इन लोगों से।
इनकी इस बात का जवाब तो दे दूं।
मैंने तो
देखिए, Delhi से
झूठ बोलने को तो आप बोल ही सकते
Delhi पर सवाल
डाइवर्ट तो उन्होंने ही कर दिया, अब मगर जवाब देना
हैं।
मैंने तो सवाल Delhi में पूछा था कि Delhi में आप
अब जरूरी है। भैया
अब उसका
लोग लड़ रहे हैं कि
सुनिए
जवाब दे रहा हूं तो
नहीं लड़ रहे?
सुनिए, संघ बना
ये हर बात में इनको जवाब देना है।
आप जवाब देना भी पसंद नहीं कर रहे Delhi पे।
1925 में।
दे रहा हूं ना, दे रहा हूं, तब ये आ गए।
सुनिए, अब मैं बिल्कुल सारे दर्शकों से कह रहा हूं, आज इंटरनेट का जमाना है, सब खोल के देख लेना। संघ बना 1925 में, वीर सावरकर को दो जन्मों के कारावास की सजा हुई 13 मार्च 1910। 1910 में Congress का अध्यक्ष कौन था? कौन था Congress का अध्यक्ष? विलियम वेडरबर्न, ब्रिटिश सरकार का सेक्रेटरी। उसकी अध्यक्षता में आप आजादी का आंदोलन लड़ रहे थे। इसी के लिए कहा है, इसीलिए कहा है अकबर इलाहाबादी ने।
हाँ हाँ हाँ, ये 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 जो है, ये ये सुनिए सुनिए सुनिए, ये अरे पूरा बोलूंगा मैं, संभाल लीजिएगा आप, संभाल लीजिएगा।
अब इसलिए मैं कह रहा हूं, सुनिए सुनिए, अब मैं पूरा बात करने, आप शांति से रहे। एक Congress का नेता बताइए जो अंग्रेजों के जमाने में पुलिस की गोली से मारा गया हो, एक जो काला पानी हुई हो, एक जिसको फांसी हुई हो, लाला लाजपत राय को छोड़कर एक जो पुलिस के डंडे खाए हो।
गोली से मारा गया, ये यही बार बार कहते हैं, इनका रटा रटाया यही है, रटा रटाया यही है। एक, अरे सुनो जरा, हो गया हो गया हो गया।
अकबर इलाहाबादी ने लिखा था, कौम के गम में खाते हैं डिनर हुक्काम के साथ, रंज लीडर को है बहुत मगर आराम के साथ।
ओ देखिए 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 देखिए, ये बार बार इनका रटा रटाया, ये Sudhanshu Trivedi जी का
जी जी जी
अरे अच्छा चलिए, अच्छा हो जाए।
हमेशा। हाँ चले, एक हो गया हो गया भाई, बीच में बोल लीजिए ना वो।
Congress का पहला अध्यक्ष कौन था? अठारह सौ पचासी, छियासी, सत्तासी, अट्ठासी बताइए।
अरे सुनिए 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 जनाब, खामोश रहिए, अरे खामोश रहिए, खामोश।
पचासी में व्योमेश चंद्र बनर्जी, छियासी में बदरुद्दीन तैयब जी, अठारह सौ सत्तासी में सुनिए दादा भाई नौरोजी, और उसके बाद William Wedderburn, Alfred Robe, George Yule, ये सब
देखिए अब ये ये आप कहाँ अब आप ये मैं भाजपा के मंच पे बैठा हूँ क्या? ये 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 ओ
अच्छा ठीक
Congress के अध्यक्ष थे।
कौन से
है, अखिलेश जी को दीजिए।
हमको भाषण देते।
Congress के अध्यक्ष?
सुधांशु जी,
सुनिए देखिए, अठारह सौ अट्ठासी, नवासी, नब्बे इलाहाबाद Congress
सुनिए सुनिए सुनिए, अरे जो भी रहे हो,
एक सेकंड,
अधिवेशन। अब जो भी रहे
जो भी रहे
सुधांशु जी,
हो,
हो, हम लोगों ने देश की जंग आजादी की लड़ाई लड़ी है आपके तरह से।
हाँ
सुनिए, बीच में मत बोलिएगा, मैं भी बोलने नहीं दूंगा, इतनी क्षमता
सुधांशु जी एक सेकंड,
अच्छा चलिए चलिए चलिए, मैंने तो फैक्ट रखा, फैक्ट काट दीजिए कि 1910 में विलियम वेडरबर्न नहीं था।
रखता हूं। अगर आप डिसिप्लिन तोड़ेंगे तो नहीं, फैक्ट फैक्ट ही रख रहा हूं।
मैं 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 बोलिए बोलिए आप।
अरे सुनिए, माननीय अटल बिहारी वाजपेयी, आगरा, ग्राम बटेसर, बताइए उनकी गवाही पे सजा हुई थी कि नहीं फ्रीडम फाइटरों को?
बताइए कौन थे अटल बिहारी वाजपेयी?
कहीं नहीं लिखा हुआ ये। मैंने जो कहा वो सब देख सकते हैं नेट के ऊपर।
का अरे ऑन रिकॉर्ड है, सुनिए सुनिए, वो जिन व्यक्ति ने सजा पाई थी, वो व्यक्ति जब डॉक्टर कर्ण सिंह चुनाव लड़ रहे थे तो लखनऊ में मंच से खड़ा होकर भाषण करता था कि अटल बिहारी वाजपेयी के गवाही पे मुझको छह साल की सजा हुई थी। वो ननकऊ वाजपेयी।
अखिलेश जी मेरा अगला सवाल एक
अच्छा अब अब मैं
नहीं भाई, सुनिए,
अखिलेश जी जी।
एक और बात हम भी बोल दें।
ये ये सुनिए जनाब, एक से आपके आपके गुरु गोलवलकर
अब हम भी बोलते हैं।
सब सब सभ्यता
क्या बोलते थे? अपनी किताब में क्या लिखा है? जो एक किताब आपने बैन किया, क्या लिखा है? एक एक चीज बताऊं मैं कि और किसने किसने गवाहियां दी थी,
बंच ऑफ़ थॉट्स की बात कर रहे हैं।
कहाँ इधर उधर जा रहे हैं?
कौन कौन मुखबिरी कर...
फैक्ट का जवाब नहीं दिए।
अरे मैं आपको फैक्ट बता रहा हूं।
सर सर उन्नीस सौ सैंतालीस से 2020 में आ जाते हैं सर।
जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, महात्मा
अभी
निवेदन है मेरा आप दोनों से।
गांधी, ये सुनिए सुनिए,
यही जा रहे हैं, बयालीस में ये जा रहे हैं।
आप तो आप दोनों से मेरा निवेदन है।
ये सारे लोग, ये सारे लोग जेल गए थे जनाब।
हाँ बयालीस में ये गए। ये खाम खाम स्वतंत्रता आंदोलन पे चले गए।
शांत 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 शांत।
चुनाव तो करा लीजिए।
चले बताने।
भैया स्वतंत्रता आंदोलन।
2020 में आ जाते।